गुड आफ्टरनून स्टूडेंट, माइनेम इस रमान दिपकॉर, ये लेक्चर आपका फिनाइशल अकाउंटिंग का, आज हम अमने इस लेक्चर में जो हमारा टॉपिक चल रहा है, जॉइंट वेंचर के प्रैक्टिकल क्वेशन्स, उसका जो हमारा थर्ड मेक्थड है, मे अकैनके मनेश प्रैक्ट्ड क्वेशनेल अकैनल ए सेर्वाइंट निकल मेरा टॉपिक येखन टॉइंट मनीश अगाउंट इन बुक्स ऐप बंडत जोईपने जीए तो इस वीडियो में हमने वह सबसे पहले में मैमरेंड़न अगाउंट बनाना है घिंगा जी फिर मनीश और मैंनिख być Leah Lift साइट पर सारे expenses लिख देने हैं credit साइट पर सारे जो income हुई है हमें मिनीश और निकिल की दोनों को add करके ठीक है दोनों को हमने add करना है इस memorandum में ठीक है तो first पहले किया थी supply material निकिल की निकिल की transaction expenses है supply material wages है मिनीश के selling expenses wages revenue तो वह चीज़ हम यहां पर डालेंगे ठीक है जी to goods supplied यह एक expense है तो यहां पर 3200 लिख देंगे wages expense 4,000 यह तो निकिल के ठीक है अब हमने मिनीश की entry करनी है मिनीश की wages expenses थी 5,000 की selling expenses थे 2400 के और उतर उसने एक revenue भी उसको हुआ है that means revenue means कि हमने कुछ sale की तभी हमें revenue हुआ तो revenue is by sale proceed 26,000 ठीक है अब हमने क्या करना है अब हमने देख रहा है कि हमें profit हुआ की loss profit and loss देखने के लिए हम credit side का total करते हैं debit side का total करते हैं तो जो अगर credit side ज्यादा है तो means हमें profit हुआ है अगर debit side ज्यादा है तो हमें loss है तो इस question में हमें जो हमारा credit side जो है वो ज्यादा है वो 26,000 है उसमें से हमने minus किये 32,000, 40,000, 4,000, 5,000 and 2400 ठीक है इनको हमने minus करकर हमारे पास आ गया 11,400 हमारे पास आ गया तो अब हमने क्या करना है इसको इन दोनों में करना है divide इस profit को निखिल और मनीश में निखिल का profit था 60% मनीश का profit था 40% ठीक है जी वो share करना था तो 11,400 का 60% हमारे पास आ गया six eight four zero 6040 6,840 ठीक है यह हमारे पास आ गया निखिल का profit ठीक है अब हमने किस का profit करना है मनीश का मनीश का profit था 40% ठीक है मनीश का profit था 40% ठीक है अबनीश का profit था 40% तो 40% 11,400 का 11400 का 40% हमारे पास आ गया 4560 ठीक है जी तो ये हमारी बैलेंस ठीक है ये चीज हमारी जो है वो बैलेंसिंग होगी ये बन गया हमारा है हमने क्या करना है अब हमने करना है इन दा जोंगी ऑड करना है और दे दो और यह वानन थी और यह है तीन जो prevailed के साथ related है तो इन दा बुक्स ओफ चाहंट इसमारा यह हम ने निखिल की एंट्री करनी है तो निखिल की एंट्री थी ठीच इसकी थे गूड्स इस यहां जो हमने मेश अपने जानी इस साइड पाया उसी साइड इसको भी पाना है ठीचे जी तो थार्टी फैज कैश में ही तो टू कैश वेज़ आ जाएगा ठीक है और लास्ट में टू प्रॉफिट एंड लॉस में से उसको जो प्रॉफिट हुआ था 68,040 ठीक है तो अब हमने इसको क्या करना है बैलसिंग करना है कि इस साइट का भी टोटल जादा है तो बैलसिंग कैश बैलसिंग करनेंगे 14,400 के सास हमने बैलसिंग कर लिया । ठीक है थिक अब हमने क्या करना है ईन-दीवूपन में अकाउंट्स बाइन आप मनीश के साथ झुर एंट्री हो강 cuatro यह unity overall यह टीन दीड तो हमने देखो में हमारे पास कितनी एंटरी ती आपस मनिष के साथ रिलेटर थी यह तो अब हमने यहां पर 2 cash selling expenses 2400 cash wages expenses 5000 तो उसके एक सेलिंग थी उसका रेवन्यू था वह उसको कैश में रिसीड हुआ होगा हमने कर लिया कि वह कैश में रिसीड हुआ तो अब हमने यहां पर क्या है बैलेसिंग फिगर कर देनी तो यह बहुत एक सिंपल क्वेशन था ठीक है बहुत ईजी वेशन है ठीक है आपको इस क्वेश्चन को द्यान से देखना है उसको सौल करना है अगर आपको कहीं प्रभी कोई बहुत नहीं समझ लगेगा तो आपने मेरे से पूछ लेना है थैंक्यू क्लाज